जयपुर से प्रकाशित अधिकांश समाचार पत्रों ने जीपीएस से टोल वसूली, प्रदेश में भारी बारिश और मुख्यमंत्री के विदेश दौरे की खबरों को प्रमुखता से प्रकाशित किया है। सड़क एवं परिवहन मंत्रालय द्वारा देश में जीपीएस के माध्यम से टोल वसूली करने की खबर को राजस्थान पत्रिका ने मुख्य पृष्ठ पर प्रकाशित किया है। समाचार पत्र के अनुसार मंत्रालय द्वारा शुल्क वसूली के लिए ग्लोबल नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम जारी किया गया है। खबर में नई प्रणाली के माध्यम से शुल्क वसूली में होने वाली पारदर्शिता पर भी प्रकाश डाला गया है। वहीं दैनिक भास्कर ने भी सड़क परिवहन राजमार्ग मंत्रालय द्वारा टोल वसूली के लिए जारी की गई नई प्रणाली की खबर को मुख्य पृष्ठ पर प्रकाशित किया है। समाचार पत्र के अनुसार प्रणाली के माध्यम से आमजन को होने वाले फायदों के साथ ही विशेषज्ञों की राय को भी प्रकाशित किया गया है। दैनिक नवज्योति ने मुख्यमंत्री Bhajanlal Sharma के विदेश दौरे की खबर को मुख्य पृष्ठ पर प्रकाशित किया है। समाचार पत्र के अनुसार मुख्यमंत्री द्वारा दक्षिण कोरिया यात्रा के दौरान स्वास्थ्य, स्टोन्स, खाद्य प्रसंस्करण सहित विभिन्न क्षेत्रों की कंपनियों के साथ बैठक की गई। वहीं सियोल टेक्निकल हाई स्कूल में तकनीक और कौशल प्रशिक्षण का दौरा भी किया गया। पंजाब केसरी ने दसवीं और बारहवीं की ओपन बोर्ड परीक्षा ऑन डिमांड होने की खबर को मुख्य पृष्ठ पर स्थान दिया है। समाचार पत्र के अनुसार राजस्थान स्टेट ओपन बोर्ड द्वारा दसवीं और बारहवीं की ओपन बोर्ड परीक्षा हर महीने ऑन डिमांड करवाई जाएगी। वहीं राजस्थान ऐसा करने वाला पहला राज्य होगा। समाचार जगत ने प्रदेश में भारी बारिश और सक्रिय मानसून की खबर को मुख्य पृष्ठ पर प्रकाशित किया है। समाचार पत्र के अनुसार प्रदेश भर में मूसलाधार बारिश का दौर जारी है। इसके चलते माही बांध के 10 गेट खोलकर पानी की निकासी की जा रही है। राजस्थान पत्रिका ने institute of chartered accountant of India द्वारा किए गए नए तकनीकी नवाचार की खबर को प्रमुखता से प्रकाशित किया है। खबर के अनुसार इंस्टीट्यूट द्वारा चार्टेड अकाउंटेंट्स के लिए एआई की तर्ज पर सीए जीपीटी लॉन्च किया जाएगा। अंग्रेजी समाचार पत्र हिंदुस्तान टाइम्स ने बुडापेस्ट में होने वाले चेस ओलंपियाड में भारतीय प्रतिनिधित्व की खबर को प्रमुखता से प्रकाशित किया है। समाचार पत्र के अनुसार अर्जुन एरिगेसी, रमेश बाबू, हरिका द्रोणावली और गुकेश स्वर्ण पदक के लिए शतरंज प्रतिस्पर्धा करेंगे।
वहीं अंग्रेजी समाचार पत्र द इकोनॉमिक टाइम्स ने स्पैम पर दूरसंचार कंपनियों पर जुर्माना लगाने की खबर को प्रमुखता से प्रकाशित किया है। समाचार पत्र के अनुसार भारतीय दूरसंचार विनायक प्राधिकरण ने दूरसंचार प्राधिकरण से स्पैम पर जुर्माना वसूलने के लिए बैंक गारंटी का इस्तेमाल करने के निर्देश जारी किए हैं। तो ये थी जयपुर से प्रकाशित आज के समाचार पत्रों की सुर्खियां।